Class six chemistry chapter seven का ये पार्ट सिक्स होने वाला है। बेसिकली इसके पहले हमने जितने सारे टॉपिक्स हैं वो सबको कवर कर लिया है और जिस तरह से हम लोग को ना स्टार्टिंग में बिल्कुल छोटे से छोटी चीज़ों को समझते हुए पढ़ा है, उसी तरह से इससे भी छोटी से छोटी और बारीक चीज़ों को समझते हुए आगे पढ़ने वाले हैं और कुछ इस तरह से पढ़ने वाले गाइस कि आपको थोड़ी सी भी कहीं भी एक भी पॉइंट समझने में कोई प्रॉब्लम ना होगी। जहां आपको जिस पॉइंट में डाउट है आप कुछ पॉइंट को जो है वो तो रिपीट कर सकते हो या फिर पूरी वीडियोस को वॉच कर सकते हो। किसी पार्टिकुलर टॉपिक को आपको समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो आप उस पार्टिकुलर टॉपिक को भी वॉच करके और आगे पीछे करके देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। बट उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को करें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक छोटे से सब्सक्रिप्शन ना मुझे मोटिवेट करती है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। मुझे मतलब बहुत बार क्या होता है कि मैं डिमोटिवेट हो जाता हूँ, वीडियोस बनाता नहीं हूँ, लगता है कि यार वीडियोस बनाए क्या ही फायदा, बच्चे तो देख ही नहीं रहे, बच्चे को पसंद नहीं कर रहे, वो लाइक सब्सक्राइब कमेंट नहीं कर रहे। बट आप करते हो ना तो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। तो गाइस प्लीज़ कमेंट कर दिया करो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया जो हमारा टॉपिक है वो है purification of water for drinking. तो प्यूरिफिकेशन सबसे पहले समझो कि प्यूरिफिकेशन क्या होती है। तो गाइस प्यूरिफिकेशन ना बेसिकली एक प्रोसेस होती है, उसमें क्या करते हैं हम लोग water में ना जो इम्प्योरिटीज मिली हुई रहती है, गंदगी मिली हुई रहती है, उसे क्लीन करते हैं। और देखो हर एक water, हर जगह के water को तो हम लोग ऐसे डायरेक्ट कंज्यूम नहीं कर सकते, जहाँ तक के water लेते हो तो आप बीमार भी पड़ सकते हो। तो सबसे पहले ना water को क्लीन करनी होती है, जो भी ओपन सोर्स water होती है, और उसके बाद ही उसे क्या कर सकते हैं, ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए यूज कर सकते हैं। तो शहरों में आजकल क्या हो रहा है कि आबादी ना बहुत तेज गति से बढ़ रही है और जितनी तेज गति से आबादी बढ़ रही है, पॉपुलेशन लोगों की बढ़ रही है शहरों में, इवन गाँव में भी, तो जो पीने लायक water उसकी कमी पड़ने लगी है। आपको मैंने स्टार्टिंग में, चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था कि जो water है उसमें सिर्फ वन परसेंट water ऐसे हैं जिसको हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं, बाकी के नाइन्टी नाइन परसेंट जो water है वो इनकंज्यूमेबल होती है। बट अब जो वन परसेंट water है वो जो ग्राउंड water होती है और उसकी भी जो लेयर है ना वो दिनों दिन क्या होती जा रही है, घटती जा रही है। तो इसीलिए हमें क्या करनी होती है, जो ग्राउंड water में जैसे आपका लेक हो गया या फिर जो आपका रिवर है, पोंड है, वहाँ उस water को क्लीन करके हमें अपने यूज़ के लायक बनानी होती है। और इन्हीं यूज़ के लायक बनाने की जो प्रोसेस है उसे हम लोग प्यूरिफिकेशन कहते हैं। तो देखो प्यूरिफिकेशन को करने के लिए कई सारे प्रोसेस होती हैं, जिन प्रोसेस में कुछ हैं जैसे कि loading and sedimentation, second process में, सेकंड स्टेप्स में आता है फिल्ट्रेशन, क्लोरिनेशन, स्टोरेज है, एरिनेशन है और ओजोनाइजेशन है। बेसिकली ये कह सकते हो ना, ये water को प्यूरिफाई करने के इतने सारे स्टेप्स हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सारे स्टेप्स को देखने वाले, समझने वाले और हम लोग देखने वाले कि water जो है कैसे क्लीन होता है और उसे लोग पीने लायक कैसे बनाते हैं। तो फर्स्ट जो स्टेप्स है जहाँ पे लोडिंग एंड सेडिमेंटेशन प्रोसेस आती है, तो loading and sedimentation process basically क्या होता है कि इस प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, देखो जो रनिंग water होती है ना, यानी कि बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, जो water है उसे लेक से या फिर पोंड से या फिर जो आपका डैम है वहाँ से पहले उसको उठाते हैं, सब पंप करते हैं और पंप करने के बाद उसे बड़े से टैंकर में, बेसिन में, टैंक्स में या फिर रिजर्वियर में उसे स्टोर करते हैं। बेसिकली स्टोर नहीं, वो प्रोसेस का पार्ट होती है। तो water को सबसे पहले आपको इनटेक करनी होती है और लेने के बाद कहीं पे एक बड़े से कंटेनर में स्टोर करनी होती है। तो कंटेनर में स्टोर करने के बाद हम उसे छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए, मतलब थोड़े टाइम के लिए अनडिस्टर्ब्ड। और अनडिस्टर्ब्ड कहने का मतलब है ना कि उसको परेशान नहीं करनी है, वो बेसिकली जैसा है water लाके अनडिस्टर्ब रख दो। तो इसमें क्या होता है, जो सस्पेंडेड मैटर्स होती है, इम्प्योरिटीज होती है जो उसमें घुले हुए रहते हैं, जैसे पत्ते हो गए या फिर कुछ सॉइल के मटेरियल्स हो गए जो पानी में घुले हुए, तो थोड़ी देर बाद छोड़ देने के बाद सेडिमेंट हो जाता है। सेडिमेंट होना मतलब जो बड़े बड़े पार्टिकल्स वो नीचे बैठ जाते हैं। बट इसके बाद भी कुछ कुछ पार्टिकल्स ऐसे होते हैं जो कि नीचे से सेडिमेंट नहीं हो रहे होते, तो उस वक्त हमें क्या करनी होती है, एक केमिकल का ऐड करते हैं जिसे कहते हैं हम लोग पोटास एलम। तो इस पोटास एलम को जैसे ही हम लोग water में ऐड करते हैं तो जो इम्प्योरिटीज बड़ी बड़ी रहती है तो ये केमिकल उसके साथ मिल करके वो हैवी बना देती है, और हैवी हो जाने के बाद जो पार्टिकल है वो इजीली सेडिमेंट हो जाता है। तो देखो आपको आगे ना बेटर समझने के लिए सेडिमेंटेशन और लोडिंग जो प्रोसेस है इसका डेफिनेशन दिया हुआ है। इवन हो सकता है आपके एग्जाम्स में आ जाए या फिर आपके जो क्वेश्चन आंसर है वहाँ पे इससे रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप इसे अच्छे से समझो और जरूरत पड़े तो आप नोट भी कर लो। तो गाइस चलिए देखते हैं सेडिमेंटेशन क्या है। देखो गाइस सेडिमेंटेशन बेसिकली एक प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, सस्पेंडेड सॉलिड मैटर्स होते हैं, उसे सेटल डाउन करते हैं to the bottom of container. Next process है लोडिंग। देखो क्या हो रही होती है, जब सेडिमेंटेशन प्रोसेस बहुत स्लो हो जाती है और सही से नहीं हो रही होती तो हम लोग ना एक केमिकल को ऐड करते हैं, और इस केमिकल को ऐड करने के बाद क्या होती है, जो ऑर्डर है सेडिमेंटेशन का, order to increase the rate of sedimentation, sedimentation होने का जो रेट है वो इंक्रीज होता है। बहुत सिंपल सी चीज होती है। एक है आपका सेडिमेंटेशन और सेकंड प्रोसेस है लोडिंग। लोडिंग में हम लोग केमिकल को ऐड करते हैं और सेडिमेंटेशन जो है अनडिस्टर्ब्ड लिक्विड को छोड़ देने के बाद जो उसमें सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज होती है वो सेटल डाउन हो जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस वो आता है फिल्ट्रेशन। और फिल्ट्रेशन में हम क्या करते हैं, जो water है, जो सेडिमेंटेशन की बात की water जहाँ पे अभी भी कुछ लाइटर सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज हैं जो कि अभी सेटल डाउन नहीं हुए, उन्हें हम लोग फिल्टर करते हैं through the beds of sand and gravel. कई सारे स्टोन्स और बालू जो है ना सैंड, उसके एक लेयर बने हुए होते हैं और उनसे हम water को पहले नेक्स्ट स्टेप में पास कराते हैं, इसको हम लोग फिल्ट्रेशन कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, जितने सारे स्मॉलर इम्प्योरिटीज थे जो अभी तक water में सस्पेंडेड थे वो लोडिंग से भी नहीं हटाता था, वो सब इस प्रोसेस से गुजरने के बाद जो water है वो क्लीन हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, ये आपका मान लो कंटेनर है और कंटेनर में ना इतनी सारी चीजें मिली हुई, जैसे यहाँ पे आपका अनफिल्टर्ड water है सबसे टॉप में जो हमने डाला, इसके नीचे फाइन सैंड है, लेयर ऑफ चारकोल है, फाइन ग्रेवल है, कोर्स ग्रेवल है, स्टोन्स है और filtered water at the last बच जाती है। तो यहाँ पे देखो एक टैप लगी हुई है, ये आपका आउटलेट है और यहाँ ऊपर में कैसा तो ये आपका इनलेट है। तो यहाँ से पहले water डालो और water डालने के बाद इधर से एग्जिट होता है और इस प्रक्रिया में, इस प्रोसेस में हमारा जो water है वो फिल्टर हो जाता है। इसमें जितनी सारी इम्प्योरिटी रहती है ना, सस्पेंडेड होती है, जो water में घुली हुई रहती है, वो पूरी तरह से क्लीन हो जाती है। इसमें हम लोग यूज क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं पतले पतले सैंड का, उसके नीचे चारकोल होती है, फिर उसके नीचे ना फाइन ग्रेवल है। फाइन ग्रेवल मतलब ना स्टोन्स के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं और ये कोर्स ग्रेवल है मतलब उसे थोड़े से बड़े होते हैं और ये बड़े बड़े स्टोन्स होते हैं और इन सबको बेसिकली यूज करने के बाद जो water है वो क्लीन हो जाता है।
लेकिन अभी भी water जो है हमारा पीने लायक नहीं हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है वो है एरेशन। तो एरेशन प्रोसेस में क्या होती है, जो एयर है उसको प्रेशर में ब्लोन करा जाता है फिल्टर्ड water में। जो फिल्टर्ड water तो बहुत ही प्रेशर से प्रेशर से जो आपका एयर है उसे इसे ब्लोन करा जाता है और इस प्रोसेस है उसे हम लोग कहते हैं एरेशन। तो बट इस प्रोसेस को करने की क्या आवश्यकता है, ये प्रोसेस बेसिकली करता क्या है? तो गाइस देखो ये क्या करती है, ये किल करती है harmful micro organism present in the filtered water. जो फिल्टर्ड water में माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होती है उसे किल करने में ये हेल्प करती है। नेक्स्ट प्रोसेस आता है क्लोरिनेशन, और क्लोरिनेशन वो प्रोसेस है जहाँ पे हम क्या कहते हैं water को ना जो अब एरेनेशन के बाद आ रहा होता है और इसके बाद भी यदि हमें दुविधा और शंका है कि इस water में इम्प्योरिटीज है या फिर कैसे तो जर्म्स बैक्टीरिया वगैरह है, तो उन बैक्टीरियाज को किल करने के लिए हम लोग water में क्लोरीन ऐड करते हैं और क्लोरीन को ऐड करने का जो प्रोसेस है water में उसे हम लोग कहते हैं क्लोरिनेशन। और इसकी वजह से जितने भी जर्म्स प्रेजेंट होते हैं water में सब के सब एंड हो जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस इसके बाद आता है स्टोरेज। देखो जैसे हमने क्लोरिनेशन प्रोसेस को एग्जीक्यूट करा तो जो water है वो पूरी तरह से अब पोर्टेबल और सेफ फॉर ड्रिंकिंग हो जाता है, बिल्कुल पानी लायक, पीने लायक हो जाती है। और उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आता है आपको स्टोरेज। आप क्या करो, जब वो आपके water जो है वो बिल्कुल पीने लायक हो जाते हैं तो उसे आप क्या करो, स्टोर करो। बड़े बड़े टैंकर्स बना करके जो water उसे स्टोर कर देते हैं या फिर टैंक बना करके, और फिर बाद में इसे सप्लाई किया जाता है घरों में पाइप के थ्रू, और ये जो water है पाइप के थ्रू आपके यहाँ पे आता है। तो अक्सर आपके घरों में ना पाइप से पानी आता होगा, बट आप ना इसके बारे में कभी दिमाग ही नहीं लगाए होंगे कि ये पानी आ कहाँ से रही है, क्या इसमें फिल्टर्ड होती है नहीं होती, कैसे फिल्टर्ड होती है, फिल्टर होने की क्या प्रोसेस है। तो इन सभी प्रोसेस के थ्रू हम लोग water को क्लीन करते हैं और क्लीन करने के बाद पीने लायक उसे बनाते हैं। तो अब जो ये water है जिसमें अभी भी थोड़ी पूरी इम्प्योरिटीज बची हुई जो कि उसमें डिसॉल्व है, तो उसे हम लोग कैसे हटा सकते हैं और अपने घरों पे ना इन water को जो है वो कैसे प्यूरिफाई कर सकते हैं और पीने लायक बना सकते हैं, इसके बारे में आपको पढ़नी है। अक्सर आपने घरों में देखा होगा जब आप बीमार होते तो आपको जो water है वो बॉइल्ड water पीने के लिए कहा जाता है। डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको ना water पीनी है बट बॉइल्ड वाला पीना, ठंड पानी आपको नहीं पीना है। और अक्सर पहले के टाइम में क्या होता था गाँव में ना ये प्यूरिफाई करने के इतने सारे प्रोसेस नहीं होती थी और उनको ना कुएँ का पानी पीना होता था और तो उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया और जर्म्स वगैरह होते थे, बहुत सारे डिजॉल्व इम्प्योरिटीज होते थे जिसकी वजह से वो हमेशा बीमार होते थे। तो अक्सर वो क्या करते थे, बीमारी से बचने के लिए ताकि उनकी तबीयत खराब ना हो, वो बॉयल किए हुए water पीते थे। तो देखो होता क्या है, सबसे ईजिएस्ट वे है water को प्यूरिफाई करने का, सबसे ईजिएस्ट वे है कि उसे आप बॉयल कर दो। जब आप water को बॉयल करते हो थाउजेंड हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे, तो जो मोस्ट ऑफ द बैक्टीरियाज होती है जो water में प्रेजेंट होती है वो इतनी बड़े टेम्परेचर पे वो किल हो जाती है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाती है। तो ये जो water को बॉईल करके और उसे प्यूरिफाई करने की जो प्रोसेस है ये बहुत लार्ज स्केल पे नहीं किया जा सकता है। तो नेक्स्ट स्टेप इसके लिए हमारे पास है फिल्ट्रेशन। तो हम क्या करते हैं, जो अभी आपका सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज जो water में है या फिर उसमें डिसॉल्व है या फिर वेल में है, रिवर में है, लेक में, उसे रिमूव करने के लिए वो फिल्टरिंग प्रोसेस यूज करते हैं, जहाँ पे फाइन मुस्लिन क्लॉथ्स आने की बहुत ही पतला और एक जो क्लोथ्स होती है क्लीन क्लोथ्स आने उसका हम लोग इस्तेमाल करके water को फिल्टर गाँव में कर सकते हैं, इवन अपने घरों पे कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो आता है बाय water प्यूरीफायर्स। हम लोग water प्यूरीफायर का उपयोग कर सकते हैं और water प्यूरीफायर जैसे कि आपने केंट आरओ के नाम सुना होगा, तो जो केंट आरओ है या फिर आपका लुमिनस आरओ water आता है, प्यूरीफायर आता है, तो बेसिकली इन प्यूरीफायर्स का यूज़ करके आप क्या कर सकते हो, water को प्यूरीफाई कर सकते हो। तो ये सब कंपनियां क्या करती है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो water प्यूरीफायर्स बनाती है, जिसको हम लोग आरओ सिस्टम भी कहते हैं। ये जो प्यूरीफायर है वो क्या थी, टैप से कनेक्ट हो जाती है हमारे किचन में, और जो टैप water है जो इस हमारे घरों में आई हुई है उन water को हम प्यूरीफायर से पास कराते हैं और जो फिर हमारा water है वो इस तरह से प्यूरीफाई हो जाता है। और जो प्यूरीफायर है उसमें कुछ कार्बन पाउडर्स होते हैं which retain the impurities and bacteria present in water and we get the pure water for drinking. Basically क्या कह रहा है कि जो आपका प्यूरीफायर है ना वहाँ पे कुछ कार्बन पाउडर्स रहते हैं और बहुत सारे जो आपको ना मैंने यहाँ पे फिल्ट्रेशन प्रोसेस में बताया था कि इतने सारे प्रोसेस इन फिल्ट्रेशन में बताया था कि water को क्लीन करने के लिए इन सारे स्टेप से गुजारना होता है। और वहाँ पे तो कोई ऐसा था ना cross section of sand filter, तो इस तरह से फिल्टर जो है वो आपके लगे हुए रहते हैं, कुछ फिल्टर्स पेपर्स लगे हुए रहते हैं, मैकेनिज्म रहते हैं जिसे डिटेल्स में आपको आगे क्लासेस में पढ़नी होती है, तो उससे हमारा जो water है वो क्लीन हो जाता है। तो आपको बस याद रखनी है water को प्योरीफाई करने के लिए, क्लीन करने के लिए घरों में हम लोग आरओ सिस्टम को भी इंस्टॉल करते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस बाय क्लोरिनेशन। तो क्लोरिनेशन का इस्तेमाल करके भी हम लोग water को अपने घरों में क्लीन कर सकते हैं। तो क्लोरिनेशन प्रोसेस में क्या होती है कि जो स्टोर्ड water होती है ना टैंक्स में, जो हम लोग अपने घरों के ऊपर में रूफ में, तो अपने हाउसेस के घरों पे ऊपर में ना अपने रूफ पे जो टैंक्स लगा के रखे हुए रहते हैं उसे सेफ बनाने के लिए, क्लीन करने के लिए हम लोग उसमें क्लोरीन की टैबलेट डाल सकते हैं। ये जो क्लोरीन की टैबलेट उसको डालने की भी क्वांटिटी होती है, आपको 25 लीटर्स ऑफ water में वन टैबलेट ऐड करनी होती है। और यहाँ भी ध्यान रखने की आप गलती से ज़्यादा ज़्यादा साफ करने के लिए, ज़्यादा क्लीन करने के लिए ज़्यादा क्लोरीन की टैबलेट नहीं डालनी, नहीं तो फिर आपके नहीं तो वो फिर आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो जो स्टोर्ड water है उसको हम लोग प्यूरीफाई कर सकते हैं by adding potassium permanganate crystals और पासिंग ऑस्मोस। तो बेसिकली इन water को क्लीन करने के लिए हम लोग क्लोरीन का टैबलेट डाल सकते हैं, या फिर इसे प्यूरीफाई करने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट क्रिस्टल्स एक आपका केमिकल्स आती है, इसका भी हम लोग ऐड कर सकते हैं और इस तरह से जो हमारा water है वो बिल्कुल पीने के लिए तैयार हो जाता है। नेक्स्ट एंड लास्ट प्रोसेस है आपका, ये आपका लैब मेथड कह सकते हो। तो यहाँ से हम लोग क्या सकते हैं, water को प्यूरीफाई करते हैं by distillation to remove soluble impurities. तो अब जो water में सॉल्युबल इंप्योरिटीज प्रेजेंट है उसे क्लीन करने के लिए हम डिस्टिलेशन प्रोसेस कर सकते हैं। और डिस्टिलेशन प्रोसेस में क्या होती है कि हम बेसिकली इस तरह के एक अपने स्कूल्स के लैब्स में इस तरह की स्ट्रक्चर्स को देखा होगा। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक कंटेनर में water को डाल करके उसे बॉईल करते हैं और बॉईल करने के बाद वहाँ से जो स्टीम बनता है, यानी कि जो वेपर बनता है, उसे फिर कूल करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो इसे कूल करने की प्रोसेस, और कूल करने के बाद जो water है, जो water वेपर है वो water में चेंज हो जाता है और फिर एंड में जो हमें water बचती है उसे हम लोग कहते हैं डिस्टिल्ड water. और अब इस water में जरा सा भी कोई भी इम्प्योरिटीज बची हुई नहीं रहती है। ये जो डिस्टिल्ड water होती है ये आपका प्योरेस्ट फॉर्म होता है water का, but it is not good for drinking because लेकिन ये जो डिस्टिल्ड water ये हमारे ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए सही नहीं होती है, क्योंकि इसमें किसी भी तरह के कोई भी मिनरल्स और कोई भी सॉल्ट जो है वो नहीं होते और ये मिनरल्स और सॉल्ट हमारे बॉडी के लिए रिक्वायर्ड होती है। और साथ ही साथ जो water है वो आपका टेस्टलेस हो जाता है। तो अक्सर अपने घरों में देखा देखा होगा कि जब water को बहुत ज़्यादा बॉयल कर देते हो ना, तो बॉयल करने के बाद जो water है उसका टेस्ट खराब हो जाता है। इवन water को बॉयल करने के बाद उसके जो वेपर्स होते हैं, वो वेपर्स को आप कलेक्ट करके ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए यूज़ करते हो तो चलो ठीक है प्यास बुझाने के लिए, बट इससे आपका जो मीन्स टेस्ट है ना वो बहुत ही गंदा आएगा और आपको पीने में मज़ा नहीं आएगा, मीन्स पीने का मन नहीं करेगा। तो कह सकते हो जो आपका डिस्टिल्ड water है उसके पी जाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई नुकसान नहीं होती है, बट बेसिकली इन वाटर्स से आपके बॉडी को जो है वो कई तरह के मिनरल्स और सॉल्ट जो मिलने चाहिए वो नहीं मिलते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि जो डिस्टिल्ड water है वो उसका यूज़ जो है हम लोग बेसिकली पीने के लिए नहीं करते, बट इन water का जो यूज़ है वो आपका मेडिकल पर्पसेस के लिए और लेबोरेटरी में या फिर इवन कार का जो बैटरीज है, इन्वर्टर का जो बैटरीज है, उन बैटरीज में हम लोग इस लिक्विड का प्रयोग करते हैं। तो अक्सर आपने अपने घरों में देखा होगा कि अपने इन्वर्टर की बैटरी में डालने के लिए ना आपके मार्केट से बोटल्स में पानी लेके आते होंगे और उसमें लिखा हुआ रहता है डिस्टिल्ड water. तो बेसिकली वो डिस्टिल्ड water बनाने का ये प्रोसेस है। यहाँ पे हम water को बॉईल करते हैं, बॉईल करने के बाद उसे वेपराइज होगा और वेपराइजेशन जो water होती है, वेपराइजेशन जो है तो उस वेपर को हम लोग बेसिकली water में चेंज करते हैं पुनः। तो ये पूरी प्रोसेस को हम लोग डिस्टिलेशन कहते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका आगे देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कोशिश करेंगे एक्सरसाइज थ्री को कंप्लीट करने का और फिर एक्सरसाइज थ्री के बाद जो है हमारा नीड टू कंजर्व water और नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वाटर पॉल्यूशन, इसे कंप्लीट करेंगे और इस तरह से जो हमारा चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।